गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, मेरे चैनल online study hub में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम 4th class की English की book my book of English का lesson second Abu Ali counts his donkeys का Grammar part सीखने वाले हैं। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले आप इस तस्वीर को ध्यान से देखिए, क्या नजर आ रहा है आपको? ये है रोहन और ये है रोहन का बैग। इसमें अपने टॉयज रखता है रोहन। अब देखिए इसके बारे में पढ़ते हैं। Rohan is a young boy. Rohan एक जवान लड़का है। He is very intelligent. वह बहुत होशियार है। He has a big bag. उसके पास एक बड़ा बैग है। It is made of leather. यह लेदर का बना हुआ है, यानी चमड़े का बना हुआ है। He keeps all his toys in it. वह उसमें अपने सारे खिलौने रखता है। The toys in the bag belong to him. उसके बैग में खिलौने उससे संबंधित हैं। I like him. मैं उसे पसंद करता हूँ। तो यहाँ पर हमने ये सारे सेंटेंसेस पढ़े, तो आपने क्या देखा बच्चों? रोहन एक लड़का है, है ना? और अगले सेंटेंस में यहाँ रोहन की जगह ही आया है, यहाँ पर भी ही आया है। यहाँ पर इसने कहा है उसके पास एक बड़ा बैग है, और फिर बैग के लिए आया है यहाँ पर इट, कि ये लेदर का बना हुआ है, तो बैग की जगह it word आया है। और इसमें सेंटेंस में देखो रोहन की जगह ही आया है और अपने के लिए जो है वो हिज आया है, है ना। और आगे इसी तरह से जो है वर्ड्स आए हुए हैं, इट है, हिम है, यहाँ पर आई है, यहाँ पर लाइक है। तो ये वर्ड्स क्या है, तो आज आपको इस वीडियो में मैं यही बताने वाली हूँ कि रोहन जो है वो एक नाम है। रोहन इज अ नेम और a naming word is a noun, और जो नाम होता है वो नाउन होता है। यानी कि नाउन क्या होता है? किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को नाउन यानी कि संज्ञा बोलते हैं बच्चों, ठीक है। और यहाँ पर जो संज्ञा के स्थान पर जो भी वर्ड आते हैं, जैसे ये आए हुए हैं, इन सब वर्ड्स को हम क्या बोलते हैं पता है? प्रोनाउन बोलते हैं।
The word he, it, his, him stand for Rohan. तो ये जो वर्ड है रोहन के लिए आया है और सॉरी इट जो वर्ड है वो बैग के लिए आया है, बैग के लिए इट। और he, his, him words stand for Rohan, यानी रोहन के लिए आए हैं। और it words stand for bag, ये बैग के लिए आया। तो ये जो वर्ड्स हैं उनको प्रोनाउन बोलते हैं। तो यहाँ पर देखो, pronouns are words which words used in place of nouns, यानी कि प्रोनाउंस ऐसे वर्ड हैं जो नाउन के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं। तो उन्हें प्रोनाउन जो होता है बच्चों उसको हम बोलते हैं हिंदी में सर्वनाम। और जो नाउन है, नाउन को क्या बोलते हैं बताओ? जो नाउन है उसको क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं संज्ञा, ठीक है। और प्रोनाउन को सर्वनाम बोलते हैं। आगे अब यहाँ पर देखो, rewrite the given sentences using appropriate pronouns in place of underlined nouns. इसने कहा है कि नीचे अंडरलाइन नाउन के स्थान पर उचित प्रोनाउन का प्रयोग करते हुए दिए गए वाक्यों को दोबारा लिखें। जो ये वाक्य दे रखे हैं इनको हमें दोबारा लिखना है और जहां पर अंडरलाइन किए हुए वर्ड हैं उसकी जगह ये जो वर्ड है ये नाउन है, इनकी जगह प्रोनाउन यूज करना है। तो देखो अब मैं प्रोनाउन वर्ड यूज करना सिखाऊंगी आपको। ये पहला सेंटेंस देखिए, इसमें लिख रखा है Abu Ali went to the fair, Abu Ali bought nine donkeys, यानी कि अबू अली मेले में गया, अबू अली ने नौ गधे खरीदे। तो बार बार अबू अली अबू अली ये ठीक नहीं होता है, सही नहीं लगता है, वाक्य सही ढंग से नहीं बोला जाता है इस, ऐसे करने से। तो हम इसके लिए क्या करते हैं, एक बार तो हम किसी का नाम लिखते हैं और दूसरी बार जब हम उसका नाम की बजाय हम उसकी जगह प्रोनाउन यूज करते हैं। अगर वो आदमी है, यानी कि बच्चों अगर मेल है, यहाँ पर देखो एक बार मैं समझा देती हूँ, अगर मेल है तो उसके लिए हम ही का यूज करेंगे और अगर कोई फीमेल है तो हम उसके लिए शी का यूज करते हैं। और अगर दो या दो से ज्यादा है, दो, टू और more than two, two और मोर देन टू, यानी दो या दो से ज्यादा अगर कोई है तो उसके लिए बच्चों हम प्रोनाउन दे का यूज करते हैं, ये ध्यान रखिए। और अगर कोई निर्जीव वस्तु आ जाए, ठीक है, निर्जीव वस्तु, तो उसके लिए हम इट प्रोनाउन का यूज करते हैं। यानी निर्जीव वस्तु का मतलब है English में non living thing, non living thing. ये वैसे मैंने समझाने के लिए यहाँ पर लिख दिया है। अगर नॉन लिविंग थिंग है तो उसकी जगह हम इट प्रोनाउन का यूज करते हैं। अब देखो यहाँ पर अबू अली, तो पहली बार तो अबू अली यही आ जाएगा, Abu Ali went to the fair आ गया। आगे अबू अली ने नौ गधे खरीदे, तो इस अबू अली की जगह हम ये मेल है ना, इसलिए ही का प्रयोग करेंगे, इसकी जगह ही आ जाएगा और बाकी सारा सेंटेंस सेम रहेगा। ही बॉट नाइन डंकीज, ये देखो ये हमने लिख दिया ना यहाँ पर इस तरह से। अब सेकंड सेंटेंस देखो, Abu saw his friend Musa, Abu ने अपने दोस्त मूसा को देखा। He asked Musa to count the donkeys, उसने गधों को काउंट करने के लिए मूसा को बोला, कहा। तो अब देखो यहाँ मूसा की जगह हमें वर्ड लिखना है, यहाँ अंडरलाइन कर रखिए ना, तो ये पहला सेंटेंस तो सेम आएगा, Abu saw his friend Musa, he asked. अब मूसा, मूसा की जगह क्या आ जाएगा, उसे, उसे के लिए होता है हिम, ही का हिम में चेंज हो जाएगा ये, he asked him to count the donkeys. आ गया समझ में बच्चों। थर्ड सेंटेंस देखो, अबू अली wore a beautiful dress, Abu Ali ने एक सुंदर ड्रेस पहनी। The dress was yellow in colour, और ड्रेस जो थी वो पीले रंग की थी। तो अब Abu Ali wore a beautiful dress, ये तो सेम आ जाएगा। जो ड्रेस है, अब हमें इस ड्रेस, जो ये वर्ड ड्रेस दोबारा से आया है, इस ड्रेस की जगह क्या यूज करना है पता है, ये क्या है, नॉन लिविंग थिंग है ना, तो इसके लिए हम इट का प्रयोग करेंगे। It was yellow in colour. अब आगे देखिए, ये है fourth sentence, Abu Ali and Musa saw the donkeys. Abu Ali और मूसा ने गधों को देखा। Abu Ali and Musa counted them ten. Abu Ali और मूसा ने उनको दस काउंट किया, दस गिने। तो अब देखो यहाँ पर अंडरलाइन कर रखा है अबू अली और मूसा कि इसकी जगह क्या आएगा। तो सेंटेंस में सबसे पहले तो ये जो नाउन है पहले वाले सेंटेंस में तो सेम रहेंगे, अबू अली एंड मूसा, लेकिन जब दूसरा सेंटेंस लिखते हैं तो मैंने अभी बताया था दो या दो से अधिक व्यक्ति अगर आ जाते हैं तो उनके जगह कौन सा प्रोनाउन यूज करेंगे बताओ, दे। तो यहाँ पर उनकी जगह दे लग जाएगा और काउंटेड दैम टेन ये सेम आ जाएगा। आ गया समझ में? तो इस तरह से ये आएगा। अब यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है रीड द फॉलोइंग सेंटेंसेस, नीचे दिए गए सेंटेंसेस को पढ़ें। तो देखिए पढ़ते हैं, Radha is a girl, Radha एक लड़की है। दिस इज एन आंट, यह एक चींटी है। Our class went to see the Taj Mahal last year, हमारी कक्षा पिछले साल ताजमहल देखने के लिए गई। My father, my father reads the Indian Express every day, मेरे पिताजी हर रोज इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर का नाम है बच्चों ये, पढ़ते हैं। In the above sentences the words in bold a, an and the are articles. ये कहता है कि यहाँ इन ऊपर सेंटेंसेस में जो बोल्ड में जो वर्ड्स दे रखे हैं ए, एन, द और ये दा, ये जो है वो आर्टिकल्स हैं। A is used before singular nouns beginning with consonant sounds. ये कहता है कि ए जो है वो कॉन्सोनेंट साउंड से शुरू होने वाली एक वचन संज्ञा से पहले यूज किया जाता है। And N is used before singular nouns beginning with vowel sounds. और एन जो है वो वॉवल साउंड से शुरू होने वाली एक वचन संज्ञा से पहले इसका प्रयोग किया जाता है। The is used before the names of rivers, oceans, mountains, islands, newspapers, holy books, historical buildings and also a particular thing or person. और दा का यूज जो है वो नदियों के नामों से पहले, सागरों के, पर्वतों के, ये आइलैंड होता है द्वीप, द्वीपों के नाम से पहले, अखबार न्यूज़पेपर के नाम से पहले, कोई भी पवित्र बुक है होली बुक जैसे कि गीता, रामायण, महाभारत, इनके नाम से पहले, कोई हिस्टोरिकल बिल्डिंग है, ऐतिहासिक जो बिल्डिंग्स हैं, और या किसी विशेष व्यक्ति या वस्तु, थिंग होती वस्तु, किसी भी विशेष वस्तु या व्यक्ति के नाम से पहले दा का यूज किया जाता है। तो आपको ये अच्छी तरह से समझ आया? तो देखिए एक बार मैं इसको और अच्छी तरह से समझाती हूँ। देखिए बड़े सिंपल वे में बताती हूँ मैं आपको। ए का यूज कहाँ किया जाता है? ए आर्टिकल है, उसका यूज कहाँ किया जाता है, और एन का यूज कहाँ किया जाता है, और दा का यूज कहाँ किया जाता है। तो देखो ध्यान से देखो, ए का यूज जो है वो कॉन्सोनेंट साउंड, कॉन्सोनेंट कौन से होते हैं पता है ना? ब, ट, च, म, प, ये कॉन्सोनेंट, यानी कि क, ख, ग, घ, हंग, च, छ, ज, झ, जो जितने भी कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट होते हैं बच्चों व्यंजन, ठीक है। तो उनकी आवाज, अगर ये वाली आवाज आ जाए जैसे कि बैट, तो लगेगा ए बैट। यहाँ देखो ब, ब की साउंड आती ना, तो उससे पहले ए लगेगा। अब जैसे कि दे दिया फैन, अब यहाँ पर कौन सा आर्टिकल आएगा? फ, फ की आवाज है ना, ये फ की आवाज है, तो यहाँ पर आएगा ए, ए फैन। अब आता है एन, एन कहाँ पर लगेगा? तो एन के लिए बच्चों ये ध्यान रखो, वॉवल साउंड जहां पर भी आ जाए, वॉवल, और वॉवल कितने हैं? पांच। कौन कौन से? ए, ई, आई, ओ, यू, ये पांच वॉवल हैं। जहां पर इनकी आवाज आ जाए हमें एन लिखना है। और एक और इजी बात बता देती हूँ बच्चों, आपको वॉवल देखने की भी जरूरत नहीं है। आपको साउंड में ए, आ, ई, आई, उ और औ, ये देख लेना है बस, उ और औ, बस ये वर्ड आपको देख लेने हैं। अगर ये इनमें से अगर साउंड आ जाए, जैसे कि है ऑरेंज, ये देखिए यहां पर क्या आएगा? एन ऑरेंज, तो एन लगेगा। अब जैसे हम एक दूसरा वर्ड लेते हैं ऑक्स, ऑक्स, तो यहां पर क्या आएगा? एन ऑक्स। इसी तरह से है एलिफेंट, एलिफेंट, ए, ए एलिफेंट, ए की साउंड आई ना, तो यहां आएगा एन एलिफेंट। ऑक्स में ओ की साउंड आई है ना, ए आ ई आई उ औ, ओ भी बच्चों ओ की साउंड आ जाए ना, वहां पर भी एन लगता है, जैसे ऑरेंज, ऑक्स। आ गया समझ में? और अब है दा, दा कहाँ यूज होगा? दा अभी मैंने आपको बताया ही था, किसी भी नदी का नाम है, नदियों का नाम है, पर्वतों का नाम है, यहाँ महाद्वीपों का नाम है, महाद्वीपों, हम्म, और जैसे कि कोई भी पवित्र पुस्तक है, जैसे है जैसे कि गीता है, महाभारत है, बाइबल है, इस तरह से, या कोई विशेष व्यक्ति या विशेष स्थान, तो इनके नाम से पहले दा लगता है। जैसे नदियों का नाम आ गया दा गंगा, ठीक है, तो यहाँ पर दा लग गया। इसी तरह से है यहाँ पर जैसे होली बुक मान लो, गीता लगा लिया तो दा गीता, तो यहाँ पर दा लगा है। इस तरह से यूज होंगे। और बच्चों मैंने आर्टिकल्स पर एक वीडियो भी बना रखी है, अगर आपने अभी तक वो नहीं देखी है और डिटेल में, पूरी डिटेल में समझा रखा है मैंने उसमें आर्टिकल्स, अगर आपने वो नहीं देखी तो मेरे चैनल online study hub पर जाकर आर्टिकल्स वाली वो वीडियो देख लें, आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। तो अब देखिए आगे है fill in the blanks with a, an and the. यहाँ पर खाली स्थान भरो, कहता है ए, एन और दा से खाली स्थान भरो। तो देखिए पहला हमारा सेंटेंस है दिस इज डैश पेंसिल। तो बताओ पेंसिल किसकी साउंड आई? प, प, प की साउंड आई ना, तो प क्या है यहाँ पर? कॉन्सोनेंट, तो क्या आएगा? ए आ जाएगा। This is a pencil, this is a pencil. You should take dash umbrella. Umbrella अ, किसकी साउंड आई? अ की, है ना, तो क्या आएगा? An umbrella. Ashutosh is dash intelligent boy. Intelligent, E, E की साउंड आई ना बच्चों, हम्म, तो क्या आएगा? ये ई की साउंड आई, क्या आएगा? An intelligent boy. His father is dash honest man. इसको हम होनेस्ट नहीं बोलते, इसमें एच जो है वो साइलेंट होता है, इसलिए ओनेस्ट बोलते हैं, और ओनेस्ट में ओ की साउंड आती है, तो क्या आ जाएगा? An honest man. आगे नेक्स्ट सेंटेंस है कि English is not dash difficult language. Difficult में क्या आया? ड। ड क्या है? कॉन्सोनेंट साउंड है, है ना, तो कॉन्सोनेंट साउंड है यानी व्यंजन की साउंड है, तो इसके साथ ए लगेगा। English is not a difficult language, इसको ऐसे पढ़ेंगे। Dash Gita is a holy book. Gita एक पवित्र बुक है, तो गीता, गीता आया ना, पवित्र बुक के लिए क्या आता है? दा यूज किया जाता है। अब आगे है Aladdin had dash wonderful lamp. Wonderful में व, व की साउंड आ रही तो क्या आएगा? A wonderful लैंप। नेक्स्ट है I saw dash elephant in the zoo. मैंने जू में एलिफेंट देखा। एलिफेंट, अ, अ की साउंड आई तो क्या आएगा? एन एलिफेंट। क्या बन जाएगा ये? I saw an elephant in the zoo. तो इस तरह से ये आ जाएगा। तो बच्चों आज तो इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसका जो बचा हुआ ये पार्ट है उसको समझाने वाली हूँ। अगर आपने मेरे चैनल online study hub को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो बच्चों फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।